एक बार की बात है, एक छोटे से गांव में रहने वाला एक लड़का नामक प्रदीप था। प्रदीप एक बहुत ही उत्साही और मेहनती लड़का था। वह अपने परिवार की मदद करने के लिए हमेशा तैयार रहता था और उसका सपना था कि उसके परिवार की आर्थिक स्थिति में सुधार करें। एक दिन प्रदीप के पिताजी को अचानक एक बड़ा हादसा हो गया। वह गंभीर रूप से बीमार हो गए और उन्हें चिकित्सकों की बड़ी देखभाल की आवश्यकता थी। परिवार में आर्थिक संकट की स्थिति थी और उन्हें उच्च चिकित्सा खर्चों का सामना करना पड़ रहा था। प्रदीप को देखकर यह सब देखने वालों को दुख हुआ, लेकिन प्रदीप ने हार नहीं मानी। उसने तुरंत निर्णय लिया कि वह इस संकट का सामना करने के लिए तैयार है। प्रदीप ने गांव के लोगों के साथ मिलकर एक फंडरेजिंग कार्यक्रम का आयोजन किया। उसने उन्हें अपने पिताजी के इलाज के लिए धन जुटाने के लिए अनुरोध किया। गांव के लोग भी प्रदीप के साथ मिलकर उसकी मदद करने के लिए तत्पर थे। वे ने एकत्रित होकर जितना धन उनके संगठन ने जुटाया, उससे अधिक धन इकट्ठा हुआ। प्रदीप के पिताजी की इलाज की राशि एकत्रित हो गई और उन्हें उच्च चिकित्सा सुविधाओं का लाभ मिला। धीरे धीरे उनकी स्थिति में सुधार होने लगा और वह ठीक होकर लौट आए। प्रदीप की मेहनत और सामूहिक परिश्रम की वजह से उसने अपने परिवार के संकट को पार कर लिया। इस कार्यक्रम ने गांव की एकता और सहयोग की भावना को भी मजबूत किया। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि जब हम एकजुट होकर साथ मिलकर काम करते हैं तो हम किसी भी मुश्किल को पार कर सकते हैं। समूह के एकता और साथीपन की भावना से हम अधिक कुछ प्राप्त कर सकते हैं, जो एकल रूप से हमें संभव नहीं होता। इसलिए हमेशा एक दूसरे का साथ देकर और मदद करके समस्याओं का सामना करना चाहिए।